Assalam u alaikum viewers, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। तो आज मैं आप लोगों के साथ ये ट्राउज़र का बिल्कुल सिंपल सा डिज़ाइन शेयर करूंगी। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हम ट्राउज़र की लेंथ चार इंच ज़्यादा रखेंगे और ये मैंने ट्राउज़र लिया है। ट्राउज़र पर सबसे पहला मार्क हम तीन इंच पर करेंगे। तीन इंच पर मार्क करने के बाद यहाँ पर हम पिनटेक्स डालेंगे। एक एक फुट का हम एक पिनटेक्स डालेंगे। इस तरह से पाँच पर मैंने चार पिनटेक्स डाल लिए हैं। अब इसके ऊपर हम एक और मार्क करेंगे। सेंटर में हम तीन इंच का गैप छोड़ेंगे और यहाँ पर तीन इंच के गैप पर मार्क करेंगे। यहाँ पर दोबारा से चार पिनटेक्स डाल लेंगे। इस तरह से ऊपर और नीचे मैंने पिनटेक्स डाल लिए हैं। सेंटर में मैंने तीन इंच का गैप छोड़ा है। अब इसके बाद ये मैंने
कंट्रास्ट का फैब्रिक लिया है उरेप।
और इसको हम इस तरह से डबल करके साइड से स्टिच कर लेंगे। इसकी हम डोरी बनाएंगे। डोरी को स्टिच करने के बाद इसको हम सीधा कर लेंगे। नीडल की हेल्प से हम डोरी को सीधा करेंगे। डोरी को मैंने सीधा कर लिया है। अब इसके बाद ये मैंने एक और एक्स्ट्रा फैब्रिक लिया है। इसकी लेंथ मैंने इस तरह से छः इंच ली है और इस फैब्रिक की विड्थ मैंने अपने पाँचे के हिसाब से ली है। अब इस फैब्रिक को डबल करके सेंटर में हम इसके कट लगा लेंगे। ऊपर से हम एक इंच इसी तरह से रहने देंगे, वहाँ हम कट नहीं लगाएंगे। इस तरह से ये देखें। और अब यहाँ से फैब्रिक को फोल्ड करके स्टिच कर लेंगे। फैब्रिक को स्टिच करने के बाद पाइचा लेंगे और पाइचे के राइट साइड पर पहले हम पाइचे के सेंटर में निशान कट लगा लेंगे और अब इसके राइट साइड पर इस फैब्रिक को रखेंगे। यहाँ से स्टिच करना स्टार्ट करेंगे। और अब जो मैंने डोरी रेडी की थी वो डोरी लेंगे। इस डोरी में से हम दो दो इंच की डोरियाँ कट कर लेंगे। अब इन डोरियों को हम यहाँ पर स्टिच करेंगे। ढाई इंच का, ढाई इंच पर ये हम मार्क करेंगे और यहाँ से लूप्स को स्टिच करना स्टार्ट करेंगे। टोटल हम छः लूप्स को स्टिच करेंगे। इस तरह से ये देखें मैंने एक साइड पर लूप्स को स्टिच कर लिया है और ये जो एक्स्ट्रा बाहर की तरफ डोरियाँ निकली हैं इनको हम कट कर लेंगे। अब इस साइड से फैब्रिक को स्टिच करेंगे पाइंचे के साथ। इसको स्टिच करने के बाद यहाँ पर हम कट लगाएंगे।
दोनों साइड पर छोटे छोटे कट लगा लेंगे इस तरह से। और अब इस फैब्रिक को हम रॉन्ग साइड पर फोल्ड कर देंगे। रॉन्ग साइड पर फोल्ड करने के बाद फैब्रिक को इनके कॉर्नर से हम नीडल की हेल्प से बाहर निकाल लेंगे और इसको प्रेस कर लेंगे। इस तरह से मैंने पांचे को प्रेस कर लिया है और अब रॉन्ग साइड से हम यहाँ से हैंड स्टिच कर लेंगे। ये देखें इस तरह से। पांचे को हैंड स्टिच करने के बाद ये मैंने पर्स लिए हैं। अब पर्स को हम लूप्स के ऊपर स्टिच कर लेंगे। पहले हम पांचे के एक साइड से एक कॉर्नर को इस तरह से फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर बटन को हैंड स्टिच कर लेंगे। बटन को स्टिच करने के बाद अब यहाँ पर लूप्स के ऊपर पर्स को हैंड स्टिच कर लेंगे। इस तरह से मैंने पर्स को हैंड स्टिच कर लिया है और अब ट्राउज़र की फिटिंग कर लेंगे। मैंने ट्राउज़र का पायचा छः इंच रखा है और ये लास्ट में मेरे ट्राउज़र का डिज़ाइन बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो कैसा लगा आपको मेरा डिज़ाइन? अगर अच्छा लगा हो तो मेरी वीडियो को लाइक कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.